आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही प्यारा kung fu panda meditation scene, जिसमें आपको वाटर सिमुलेशन से लेकर एयर सिमुलेशन तक सीखने को मिलेगा। सो बगैर टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपने ओपन कर लेना है blender. जैसे ही आप blender ओपन करेंगे आपको default cube, camera and light मिलेंगी। इन तीनों को सेलेक्ट करके डिलीट कर देना है। फिर शिफ्ट प्लस ए प्रेस करके मेश के ऑप्शन में जाना है और यहाँ से चूज करना है सर्कल। जैसे ही आप सर्कल पर क्लिक करोगे आपके पास सर्कल आ जाएगा व्यू पोर्ट में। अब इस सर्कल को लेकर जाना है एडिट मोड में। एडिट मोड की शॉर्टकट की है टेब। जैसे ही आप टेब पर प्रेस करोगे ऑब्जेक्ट मोड से एडिट मोड में आ जाओगे। एडिट मोड में आने के बाद जस्ट एफ प्रेस करना है आपने और आपका सर्कल फिल हो जाएगा कुछ इस तरह से। सर्कल फिल करने के बाद अगेन आपने टेब प्रेस करके वापस ऑब्जेक्ट मोड में आ जाना है। ऑब्जेक्ट मोड में आने के बाद आपने यहाँ से मॉडिफायर टैब में आ जाना है। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा एड मॉडिफायर्स का, इस पर क्लिक करना है और एड करना है displace modifier. Displace modifier add करने के बाद आपका सर्कल थोड़ा सा ऊपर चला जाएगा कुछ इस तरह से। वेल आपने यहाँ न्यू पर क्लिक कर देना है, अब ये नीचे चला जाएगा। सो यहाँ पर आपको एक छोटा सा ऑप्शन मिलेगा साइड पर, इस पर क्लिक कर देना है तो आप डायरेक्ट टेक्सचर टैब में आ जाओगे। ऊपर से आपने टाइप को कर देना है इमेज आर मूवी से क्लाउड। सो सर्कल की शेप कुछ इस तरह की हो जाएगी। अब आपने अगेन जाना है मॉडिफायर्स टैब में, यहाँ से डिस्प्लेस मॉडिफायर की स्ट्रेंथ को कर देना है अराउंड 0.200। फिर आपने एड मॉडिफायर्स पर क्लिक करना है और इस बार ऐड करना है सब डिवीजन सरफेस मॉडिफायर को। अब इसके लेवल्स व्यू पोर्ट और रेंडर काउंट्स को थ्री थ्री कर देना है। आप टू भी रख सकते हैं। और एक बात ये कि अगर आपका लो एंड पीसी है तो आप रेंडर में थ्री रख लेना और व्यू पोर्ट में एक या फिर दो भी रख सकते हो। व्यू पोर्ट में कम ही नंबर रखा करें और रेंडर में आप अपने पीसी की पावर के हिसाब से रख सकते हैं। सो अगर आपके पास अच्छा पीसी है थोड़ा तो तीन रख लेना, अदरवाइज एक या दो काफी है। ओके जी। सो ये मॉडिफायर ऐड करने और काउंट्स बढ़ाने के बाद अब आपने अगेन एड मॉडिफायर्स पर क्लिक करके ऐड करना है सोलिडिफाई मॉडिफायर और एक मॉडिफायर ऐड करना है जो कि है बेवल मॉडिफायर। इन दोनों को ऐड करने के बाद इनको यहाँ से ड्रैग करके सब डिवीजन सरफेस मॉडिफायर के ऊपर ले आना है कुछ इस तरह से। जो अभी हमने दो मॉडिफायर ऐड किए ये दोनों सब डिवीजन मॉडिफायर के ऊपर होने चाहिए। इन्हें ऊपर करने के बाद आपने सोलिडिफाई मॉडिफायर की थिकनेस वैल्यू को कर देना है 0.15 और बेवल अमाउंट कर देना है अराउंड 0.5 और सेगमेंट्स कर देने हैं 12। मजा नहीं आ रहा। बेवल अमाउंट 0.05 और सेगमेंट्स की वैल्यू को 5 करके देखते हैं। नहीं, I think हमें डिस्प्लेस मॉडिफायर की स्ट्रेंथ को थोड़ा कम करना पड़ेगा। सो ऊपर से डिस्प्लेस मॉडिफायर की स्ट्रेंथ वैल्यू को अगर हम 0.15 करते हैं तो अब आप देख सकते हैं सर्कल पर बहुत ही प्यारा बेवल शो हो रहा है एज we want. अब बेवल अमाउंट को थोड़ा कम कर लेते हैं अराउंड 0.04। बाकी सेगमेंट्स I think 5 ही ठीक है। अब इन सब मॉडिफायर्स को ऊपर से बारी बारी अप्लाई करते हैं। सो आपने भी यहाँ छोटे से एरो पर क्लिक करके सब मॉडिफायर्स को अप्लाई कर देना है। तो अब हमें इनकी सेटिंग्स की नीड नहीं है। सो सब मॉडिफायर्स अप्लाई कर लेने के बाद इस पर राइट क्लिक करके शेड स्मूथ कर देना है and then shift plus A press करना है और जाना है मेश में। इस बार ऐड करना है आपने यूवी स्फीयर। स्फीयर ऐड करने के बाद आपने इसको लेकर जाना है एडिट मोड में, then ऊपर से वायर फ्रेम मोड और एक्सरे मोड ऑन कर लेना है और फिर इसको हाफ इतना सिलेक्ट कर लेना है ऊपर से और डिलीट प्रेस करके डिलीट वर्टिसेस कर देने हैं। इसके बाद आपने आ जाना है ऑब्जेक्ट मोड में और ऊपर से सॉलिड मोड ऑन कर लेना है, प्लस एक्स्ट्रा मोड भी ऑफ कर देना है। सो आपके पास इस तरह का हाफ कट यूवी स्फीयर आ जाएगा। इन दोनों को सेलेक्ट करके थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं कुछ इस तरह से। अब सर्कल का थोड़ा सा साइज बड़ा करते हैं ताकि वो यूवी स्फीयर के ऊपर आ जाए। वेल साइज बड़ा करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ ये थोड़ा सा नीचे से यूवी स्फीयर नजर आ रहा है सर्कल में से। सो ऐसा नजर नहीं आना चाहिए, इस बात का ख्याल रखना है आपने। सो सर्कल को सिलेक्ट करके थोड़ा सा ऊपर करते हैं ताकि यूवी स्फीयर उसमें से नजर ना आए और दिखने में भी अच्छा लगे। सर्कल का साइज सेट करने के बाद अब आपने यूवी स्फीयर को सिलेक्ट करना है और राइट क्लिक करके शेड स्मूथ कर देना है। अब आप देख सकते हैं यूवी स्फीयर पहले की निस्बत बहुत ही ज्यादा प्यारा लग रहा है। I think इस पर भी हम एक sub division surface modifier apply कर देते हैं ताकि बहुत ही ज्यादा हाई पॉली और अच्छा लगे। बाकी अगर आप ना भी करें तो फर्क नहीं पड़ता। वेल मैं यहाँ एड मॉडिफायर पर क्लिक करता हूँ और एक sub division surface modifier apply कर लेता हूँ इस पर। इसके बाद हम बनाएंगे रिवर सिमुलेशन, जो कि बनाना बहुत ही इजी है। कोज आप मुझसे सीख रहे हो यार तो टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं। सबसे पहले इनको यहाँ से हाइड कर देते हैं। इनकी कलेक्शन हाइड करने के बाद हम एक न्यू कलेक्शन बनाते हैं यहाँ रिवर के नेम से। आप अगर कुछ भी न्यू चीज ऐड किया करें या बनाया करें तो एक बात का खास ख्याल रखा करें कि उसको एक न्यू कलेक्शन में ऐड किया करें ताकि काम करने में आसानी हो और कोई मिस्टेक्स भी ना हो। वेल न्यू कलेक्शन बना लेने के बाद शिफ्ट प्लस ए प्रेस करके मेश में से ऐड करना है एक प्लेन। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर एक प्लेन ऐड कर लिया है। अब इसको सिलेक्ट करके लेकर जाना है एडिट मोड में। एडिट मोड में ले जाने के बाद राइट क्लिक करना है और इसको सब डिवाइड कर देना है। अराउंड चार से पांच बार सब डिवाइड करने के बाद आ जाना है ऑब्जेक्ट मोड में। ऑब्जेक्ट मोड में आने के बाद आपने ओपन करना है शेडर एडिटर टैब और यहाँ न्यू पर क्लिक करना है फॉर न्यू टेक्सचर। सो आपके पास प्रिंसिपल्ड बीएसडीएफ नोड आ जाएंगी जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे। तो अब आपने यहाँ से स्पेकुलर वैल्यू को टू कर देना है, रफनेस वैल्यू को 0.1 कर देना है, आईओआर वैल्यू को करना है around 1.33 and transmission value को फुल कर देना है मतलब वन। तो आप देख सकते हैं आपके पास बेसिक वाटर मटेरियल बन चुका है। बट हमें चाहिए सिमुलेशन वाटर रिवर। अच्छा यहाँ पर मैं एक और बात क्लियर कर दूं कि ये लो एंड पीसी के लिए बहुत ही अच्छा तरीका है रिवर बनाने का। कोज आप लो एंड पीसी में रियल फिजिक्स वाटर सिमुलेशन करने जाओगे तो आपका पीसी तो ये बेस्ट तरीका है रिवर सिमुलेशन बनाने का लो एंड पीसी में। आप इसको अपने बहुत ही अमेजिंग सीन्स में बनाकर यूज कर सकते हैं। चलें इसको आगे बनाना शुरू करते हैं। वेल अब ऐड करते हैं यहाँ पर एक नॉइज टेक्सचर नोड और इसके फैक्टर को कनेक्ट करवा देते हैं बेस कलर से। अब नॉइज टेक्सचर को सेलेक्ट करके प्रेस करना है कंट्रोल प्लस टी, तो ऑटो आपके पास मैपिंग नोड्स कनेक्ट होकर आ जाएंगी। अगर आपके पास control plus T shortcut work नहीं करे तो आपने एडॉन्स में जाना है और वहां से नोड रैंगलर एडॉन इंस्टॉल कर लेना है सर्च करके, तो आपके पास भी ये शॉर्टकट्स वर्क करना स्टार्ट कर देंगे। वेल इसके बाद ऐड करनी है कलर रैंप नोड और उसको नॉइज टेक्सचर के आगे कनेक्ट करवा देना है कुछ इस तरह से। इसके बाद अगर आप कलर रैंप के एरोज को एक दूसरे के करीब लाओगे तो आप प्लेन पर देख सकते हो कुछ ब्लैक पैटर्न्स बन रहे हैं। एरोज को कुछ इतना क्लोज लाने के बाद आपने आ जाना है मैपिंग नोड में और यहाँ से स्केल एक्स और वाई वैल्यूज को कम ज्यादा करके आपने रिवर की सिमुलेशन जिस तरफ करनी है उस तरह की स्केल वैल्यू सेट करनी है। जैसा कि मैं चाहता हूँ इसका जो वाटर हो वो इस तरह फ्लो करे तो मैं इसका स्केल उस तरह सेट कर लूंगा।
मतलब इसके ब्लैक पैटर्न जिस तरफ फ्लो हो रहे हो उस तरफ से इस तरह ज्यादा लंबे और साइडों से पतले मतलब छोटे हों। होप सो आपको समझ आ गई होगी, अदरवाइज एट the end आपको पता चल जाएगा मैं किस चीज की बात कर रहा था। अच्छा, जैसा कि अगर मैं यहाँ से एक्स की तरफ वाटर फ्लो चाहता हूँ ना, राइट, सो अगर मैं यहाँ से एक्स की वैल्यू को बढ़ाता हूँ तो आप देख सकते हैं ऐसा लगता है कि पानी इस तरफ बह रहा है। उम्मीद है अब आप समझ गए होंगे। बाकी वाई की स्केल की वैल्यू मैंने रखी है यहाँ पर 5, आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। इसके बाद ऐड करते हैं एक bump node. Bump node add करने के बाद नॉइज टेक्सचर के फैक्टर को बम्प नोड की हाइट के साथ कुछ इस तरह से कनेक्ट करवा देना है और बम्प नोड के नॉर्मल को नॉर्मल के साथ कनेक्ट करवा देना है कुछ इस तरह से। वेल, जैसा कि आप देख सकते हैं वाटर पहले से कुछ ज्यादा अच्छा बन चुका है, इसमें बम्प्स भी ऐड हो गए हैं। अब अपने बम्प की डिस्टेंस वैल्यू को कर देना है अराउंड 0.01। ओके जी, ये करने के बाद कलर रैंप को डायरेक्ट कनेक्ट करवाना है मटेरियल आउटपुट से, ताकि हम ब्लैक्स एंड व्हाइट्स को सही से देखकर अच्छा वाटर फ्लो पैटर्न बना पाए। इसलिए कनेक्ट करवाने के बाद अब आपने आ जाना है मैपिंग नोड की स्केल वैल्यू में और यहाँ पर आपने इसकी स्केल वैल्यू को सेट करनी है। मैं यहाँ पर इसकी वाई वैल्यू को 4 और एक्स वैल्यू को 0.8 रख रहा हूँ फिलहाल के लिए। I think Y value 5 कर लेते हैं, यस it's good. अब इसको करते हैं एनिमेट। सो एनिमेशन करना भी बहुत ईजी है। जैसे कि मुझे एक्स की तरफ एनिमेशन चाहिए तो मैं एक्स लोकेशन वैल्यू पर क्लिक करूंगा और यहाँ सिंपल टाइप करूंगा हैश फ्रेम डिवाइडेड बाय 1000। अब अगर इसको प्ले करके देखें तो I think ये कुछ ज्यादा ही स्लो हो गया। अगर एक्स पर प्रेस करते हैं और इस बार 1000 डिलीट करके लिखते हैं 300 एंड इंटर, अब प्ले करके देखते हैं, अब अच्छा लग रहा है। अगर आपको और ज्यादा तेज करना हो इसको तो आप और वैल्यू कम लिख देना। ओके जी, अब कलर रैंप को वापस प्रिंसिपल्ड बीएसडीएफ के साथ कनेक्ट करवाते हैं और प्रिंसिपल्ड बीएसडीएफ को मटेरियल आउटपुट के साथ। Now you see the results looking so amazing. अब हम जाएंगे अगेन मैपिंग नोड में और यहाँ पर जी वैल्यू में बहुत ही स्लाइटली सी एनिमेशन ऐड करेंगे ताकि इसके फ्लो में रैंडमनेस होती रहे। सो इसके लिए जी लोकेशन वैल्यू पर क्लिक करके टाइप करना है हैश फ्रेम डिवाइडेड बाय 2000, जैसा कि आप देख सकते हैं। वेल गुड। अच्छा, अब करना यह है कि मैपिंग नोड और नॉइज टेक्सचर को सिलेक्ट करना है और शिफ्ट प्लस डी प्रेस करके इन दोनों नोड्स को डुप्लीकेट कर लेना है। डुप्लीकेट करके ऊपर ले जाना है कुछ इस तरह से। Then texture coordinate में देखें अगर तो पहले वाली मैपिंग नोड जो है वो जनरेटेड से कनेक्ट है, बट हम यहाँ पर चेंज करते हैं जनरेटेड की बजाय इसको कनेक्ट करवाते हैं यूवी से और नीचे वाली मैपिंग नोड को भी यूवी से कनेक्ट करवा देना है कुछ इस तरह से। लेकिन ऐसा करते ही अब यहाँ पर एक प्रॉब्लम आ गई है, वो ये है कि जिस तरफ हमने एनिमेशन सेट की थी वो जनरेटेड से यूवी में चेंज करने से चेंज हो गई। सो सबसे पहले तो इसी चीज को सेट करते हैं और उसको पहले वाली पोजीशन पर वापस लाते हैं। ऐसा करने के लिए सिंपल अपने प्लेन को सिलेक्ट करना है और लेकर जाना है एडिट मोड में और ऊपर यहाँ से यूवी एडिटर ओपन कर लेना है। तो आपको प्लेन की यूवी यहाँ पर नजर आ जाएगी प्लेन को एडिट मोड में लेकर जाते ही। अब सिंपल अपने प्लेन की यूवी को पहले की तरफ रोटेट कर देना है कुछ इस तरह। अब प्ले करके देखते हैं तो ओ ये तो रॉन्ग साइड की तरफ जा रहा है। अब वेल अगेन जाते हैं एडिट मोड में और यूवी को पहले लेफ्ट की तरफ रोटेट किया था तो अब राइट की तरफ कर देना है और फिर वापस ऑब्जेक्ट मोड में आकर देखते हैं ये अब ठीक हो गया है। इसके बाद डुप्लीकेट नॉइज टेक्सचर में जाना है और यहाँ पर इसकी स्केल वैल्यू को कर देना है अराउंड 50। फिर ऐड करनी है मिक्स कलर नोड, जिससे हम पानी में आने वाला ब्लैक कलर खत्म कर पाएंगे। So mix colour node add करने के बाद आपने इसको मिक्स से कर देना है स्क्रीन में कन्वर्ट और फिर डुप्लीकेट वाले नॉइज टेक्सचर को कनेक्ट करवा देना है इसके बी कलर से और पहले वाले नॉइज टेक्सचर को कनेक्ट करवा देना है मिक्स कलर के ए कलर से और फिर मिक्स कलर नोड को कनेक्ट करवा देना है प्रिंसिपल्ड बीएसडीएफ नोड के साथ कुछ इस तरह से। अब मिक्स कलर की फैक्टर वैल्यू को कर देना है अराउंड 0.1 और डुप्लीकेट की यूवी मैपिंग नोड में आ जाना है। यहाँ पर इसकी एक्स वैल्यू को करते हैं दोबारा से चेंज ताकि दोनों मैपिंग नोड में वैल्यू अलग अलग हो और ज्यादा रियलिज्म फील हो। यहाँ पर हम टाइप करेंगे हैश फ्रेम डिवाइडेड बाय 500। इसके बाद जी की वैल्यू को भी अगेन यहाँ पर टाइप करेंगे डुप्लीकेट मैपिंग नोड में हैश फ्रेम डिवाइडेड बाय 1000। तो जैसा कि आप देख सकते हैं ब्लैक कलर जो आ रहा था पानी में वो भी खत्म हो चुका है, प्लस और एनिमेशन भी ऐड हो चुकी है इसमें। अब आप फर्स्ट वाली मैपिंग नोड में इसकी स्केल वैल्यू कम ज्यादा कर सकते हो। अब तक तो आपको पता भी चल चुका होगा कि इसकी स्केल वैल्यू को कम या ज्यादा करने से कौन सी चीज में चेंजेस होते हैं। वेल अपने हिसाब से चेंजेस करने के बाद आपने ऐड करनी है एक डिस्प्लेसमेंट नोड, फिर इस बम्प नोड को डिस्कनेक्ट करवा देना है और पहले नॉइज टेक्सचर को कनेक्ट करवा देना है डिस्प्लेसमेंट नोड की हाइट के साथ और डिस्प्लेसमेंट को कनेक्ट करवा देना है मटेरियल आउटपुट के डिस्प्लेसमेंट के साथ। नाउ जैसा कि आप देख सकते हैं आपके वाटर टेक्सचर में डिस्प्लेसमेंट ऐड हो चुका है, बट ये कुछ ज्यादा है, सो इसको कम करने के लिए आपने इसकी स्केल वैल्यू को कम करना है around 0.05। Now looking so good. अच्छा, अब मिक्स कलर नोड की फैक्टर वैल्यू को 0.1 से कर देना है 0.4। इसके अलावा आप इसमें बनने वाली रिपल्स के साइज को मैपिंग नोड में से स्केल वैल्यू को कम या ज्यादा करके एडजस्ट कर सकते हो। सो इतनी देर से मैं रिपल्स की बात कर रहा था जो कि मेरे माइंड में आ नहीं रहा था, बहुत दौड़ लगाने के बाद पकड़ में आया। देखा कितना जीनियस हूँ मैं, पक्का ए प्लस स्टूडेंट हुआ करता हूँ। वेल आप देख सकते हैं बहुत ही अमेजिंग रिवर सिमुलेशन हमने बना ली है बहुत ही इजी तरीके से। स्पेशली लो एंड पीसी वाले भी इसको बनाकर यूज कर सकते हैं। इसी बात पर लाइक तो बनता है, सो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दो। वेल वाटर सिमुलेशन बना लेने के बाद अब बारी आती है इसको रिवर की तरह शेप देने की। तो ये भी करना बहुत ही इजी है। इसके लिए सबसे पहले तो आपने जाना है मॉडिफायर टैब में, एड मॉडिफायर पर क्लिक करना है और यहाँ से चूज करना है अरे मॉडिफायर। तो जैसे ही आप अरे मॉडिफायर सेलेक्ट करोगे आप देख सकते हो ये एक दूसरे के पीछे डबल हो गया है प्लेन पीछे की जाना, लेकिन मुझे आगे की तरफ चाहिए तो मैं इसको वन से माइनस वन कर दूंगा। अब आप देख सकते हो ये अपने पहले वाले प्लेन के आगे एक और प्लेन आ चुका है। तो यहाँ से मैं इसके काउंट्स बढ़ाऊंगा तो ये बढ़ता ही जाएगा सेम फ्लो से। लेकिन एक चीज आप यहाँ पर नोटिस कर पा रहे होंगे, एक लाइन सी जो ऐसा फील करवा रही है कि एक दूसरे के आगे डुप्लीकेट प्लेन करके लगाए हुए हैं, जो कि अच्छी बिल्कुल भी नहीं लग रही। तो इसको खत्म करने के लिए हमने अगेन इसके शेडर एडिटर में जाना है और यहाँ पर थोड़ी स्केल वैल्यू, रफनेस और डिटेल को कम ज्यादा करेंगे जब तक ये लाइन ज्यादा फील ना हो। सिंपली वैल्यूज को कम ज्यादा करके आपने इसको ठीक कर लेना है। ओके जी, ये करने के बाद शिफ्ट प्लस ए प्रेस करना है, कर्व में जाना है और ऐड करनी है path curve. Path curve add करने के बाद प्लेन को हम फ़िलहाल के लिए हाइड कर लेते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं पाथ कर्व व्यू पोर्ट में आ चुकी है। अब इसको सेलेक्ट करके लेकर जाना है एडिट मोड में। यहाँ पर आपको जैसा रिवर स्टाइल चाहिए वैसा इसको मूव करके बना लेना है, जैसा कि मैं बना रहा हूँ। आप अपनी मर्ज़ी के हिसाब से बना सकते हैं और ई प्रेस करके इसको एक्सट्रूड मतलब मजीद बड़ा कर सकते हैं। जब आप इसको बना लो वापस ऑब्जेक्ट मोड में आ जाना है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने कुछ इस तरह का बना लिया है। वेल ये करने के बाद रिवर प्लेन को अनहाइड करना है और प्लेन को सेलेक्ट करके जाना है मॉडिफायर टैब में। एड मॉडिफायर पर क्लिक करके चूज़ करना है कर्व मॉडिफायर। Then जैसे ही कर्व मॉडिफायर इस पर अप्लाई होगा आपके पास नीचे ऑप्शन आ जाएगा कर्व ऑब्जेक्ट। यहाँ से आई ड्रॉपर पकड़ना है और वो कर्व सेलेक्ट करनी है जिसको अभी हमने एडिट किया था। तो जैसे ही आप वो कर्व सेलेक्ट करोगे तो आपका रिवर प्लेन उस पर सेट हो जाएगा, जैसा कि आप देख सकते हो। आप इसको मूव कर सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं मैं इसको कर्व के स्टार्ट पर ले जाता हूँ। ये कर्व से बहुत छोटा है तो अरे मॉडिफायर से इसके काउंट्स नंबर्स को बढ़ाना है जब तक ये कर्व पर कंप्लीट ना आ जाए। सो ऐसा करने के बाद पहले अरे मॉडिफायर अप्लाई करना है, then curve को अप्लाई कर देना है। अब क्या आपका रिवर बन गया है जैसा आप चाहते थे। अब आप पाथ कर्व को सिलेक्ट करके डिलीट कर सकते हैं और जो सबसे पहले हमने मॉडलिंग की थी उस कलेक्शन को अनहाइड कर देना है और रिवर जो अभी हमने बनाया उसका साइज़ उसके हिसाब से स्मॉल कर लेना है और उसके ऊपर लेकर आना है कुछ इस तरह से। इसी को सेलेक्ट करके फिर जाना है मॉडिफायर टैब में और एड मॉडिफायर पर जाने के बाद इस पर अप्लाई करना है श्रिंक रैप मॉडिफायर। तो जैसे ही आप श्रिंक रैप मॉडिफायर ऐड करोगे इस पर आपके पास टारगेट का ऑप्शन आ जाएगा। आपने यहाँ से आई ड्रॉपर लेना है और सेलेक्ट करना है आई ड्रॉपर से सर्कल जो कि स्फीयर के ऊपर है। तो जैसे ही आप सर्कल सेलेक्ट करोगे रिवर उस पर कुछ इस तरह से चिपक जाएगा, जो कि कुछ बहुत ही ज़्यादा चिपक गया है, अच्छा नहीं लग रहा। इसको सेट करने के लिए आपने मॉडिफायर सेटिंग में से ऑफसेट की वैल्यू को थोड़ा सा ज़्यादा करना है, अराउंड 0.01 और 0.001। तो ये ठीक हो जाएगा जैसा कि आप देख सकते हैं, बिल्कुल उसके ऊपर आ जाएगा सही तरीके से। अब आपने इसको सर्कल के ऊपर जहां दिल करे वहां सेट कर लेना है और पतला भी कर सकते हैं। एस प्लस वाई प्रेस करेंगे तो ये माउस के ड्रैग करने पर वाई की तरफ़ बड़ा या छोटा होगा। फिर इसको सेट कर लेना है अपने अपनी मर्ज़ी के हिसाब से जैसा आपको चाहिए। इसके बाद आपने जाना है मेगा स्कैन की वेबसाइट पर और वहां से डाउनलोड कर लेना है ये वाला टेक्सचर जो कि है रोकी स्टेपी के नेम से। इसको डाउनलोड करने के बाद सर्कल पर अप्लाई कर देना है। फर्स्ट टाइम अप्लाई करने पर कुछ भी नज़र नहीं आएगा। तो इसको लेकर जाना है एडिट मोड में और you press करके स्मार्ट यूवी प्रोजेक्ट कर देना है, तब टेक्सचर नज़र आना शुरू हो जाएगा। अभी इसकी टाइलिंग बहुत बड़ी बड़ी नज़र आ रही है, तो इसको छोटी करने के लिए आपने जाना है शेडर एडिटर में और इसकी स्केल वैल्यू को बढ़ाकर देखना है, तो इसकी टाइलिंग छोटी होती जाएगी। तो जैसा कि आप देख सकते हैं आपने अपने हिसाब से इसकी टाइलिंग सेट कर लेनी है। वेल मैं यहाँ पर इसकी वैल्यू रख रहा हूँ टेन। इसके बाद आपने जाना है स्केच की वेबसाइट पर और वहां से डाउनलोड कर लेना है विंड मिल स्टाइलाइज्ड, जो कि ऑलरेडी एनिमेटेड भी है। सो इसको डाउनलोड करके blender में इंपोर्ट कर लेना है और जहां पर आपको ये अच्छा लगे वहां पर लगा देना है इसको कुछ इस तरह से। इसके बाद जाना है मेगा स्कैन की वेबसाइट पर, वहां से डाउनलोड कर लेने ये दो प्लांट्स फ्लावर के मॉडल, फील्ड पॉपी और लेडी फेरन। इन्हें डाउनलोड करने के बाद blender में इंपोर्ट कर लेना है। दोनों मॉडल्स इंपोर्ट कर लेने के बाद आपने शिफ्ट प्लस ए प्रेस करना है और मेश में जाकर एक और सर्कल ऐड करना है। Then उसको पहले वाले सर्कल जितना बड़ा कर लेना है। सर्कल सेट करने के बाद लेकर जाना है इसको एडिट मोड में और एफ प्रेस करके फिल कर लेना है। फिल करने के बाद आई प्रेस करके इसको एक बार इंसर्ट कर लेना है कुछ इस तरह से। जब ये एक बार इंसर्ट हो जाएगा तो फिर इसको आप राइट क्लिक करके सब डिवाइड कर सकते हैं एक से दो बार, वो इसलिए ताकि वेट पेंट में हम इसको अच्छे से पेंट कर पाए। वेल ऐसा करने के बाद आ जाना है ऑब्जेक्ट मोड में और इसको लेकर जाना है वेट पेंट मोड में और यहाँ पर इसको पेंट कर लेना है जहाँ पर आपको फ्लावर चाहिए। मतलब कि जो हमने स्मॉल रिवर बनाया था वो वाली जगह छोड़कर बाकी सारे प्लेन पर पेंट कर देना है। पेंट कर लेने के बाद जाना है पार्टिकल टैब में, प्लस के आइकन पर प्रेस करके पार्टिकल्स अप्लाई कर लेने हैं। इस पर अमीटर से कर देना है इसको हेयर। Then नीचे आना है वर्टेक्स ग्रुप में और डेंसिटी में वो वाला वर्टेक्स ग्रुप चूज कर लेना है जो अभी हम बना कर आए। लेंथ में भी सेम वही ग्रुप चूज कर लेना है। इसके बाद ऊपर जाना है रेंडर सेटिंग में और रेंडर एज पाथ की जगह चूज करना है आपने रेंडर एज कलेक्शन और फिर नीचे आपको कलेक्शन चूज करने का ऑप्शन मिल जाएगा। जिस कलेक्शन में आपने फ्लावर रखे हैं वो चूज कर लेनी है और आपके फ्लावर स्केटर हो जाएंगे। आपको इनका साइज छोटा बड़ा रोटेशन करने का सब ऑप्शन मिल जाएगा। इसी तरीके से आप कर लेना अपने हिसाब से। अब बात एक और आती है कि ये जो एक्स्ट्रा ऊपर हमने सर्कल ऐड किया ये तो शो हो रहा है राइट, तो इसको खत्म करने के लिए सबसे पहले तो एड मॉडिफायर में जाकर इस पर भी एक श्रिंक रैप मॉडिफायर अप्लाई करेंगे ताकि ये दूसरे प्लेन के साथ चिपक जाए रिवर की तरह। आई ड्रॉपर से वही नीचे वाला सर्कल चूज कर लेंगे और अपना ऊपर वाला सर्कल नीचे वाले सर्कल के साथ चिपक जाएगा। फिर इसके बाद पार्टिकल में जाना है, वहाँ आपको ऑप्शन मिलेगा शो एमीटर का, इसको अनटिक कर देना है तो ये हाइड हो जाएगा। जस्ट इस पर स्केटर हुए प्लांट्स ही नजर आएंगे। सो सिंपल। यहाँ पर एक और बात का खास ख्याल रखना है, वो ये कि जितने भी आप इस सर्कल पर या कहीं भी पार्टिकल्स अप्लाई करो उसमें फील्ड वेट्स में जाकर ऑल फिजिक्स ऑफ करना बिल्कुल मत भूलना, ठीक है। Because आगे जाकर हम विंड का यूज करेंगे तो वो इसको भी अफेक्ट करेगी। और मेरी तरह एक बार रेंडर करने के बाद आपको दोबारा रेंडर करना पड़ेगा ऑफ करके। वेल अच्छी तरह पार्टिकल्स की सेटिंग कर लेने के बाद व्यू पोर्ट से भी ऑफ करना बिल्कुल मत भूलना ताकि आपका पीसी लेग ना हो और आप इजीली वर्क कर पाओ। ये सब करने के बाद आपने जाना है स्केच फैब की वेबसाइट पर और वहां से डाउनलोड करने हैं ये मोर रियलिस्टिक ट्रीज के मॉडल। इन्हें भी डाउनलोड करके blender में इंपोर्ट कर लेना है और जहां जहां आपको अच्छे लगे डुप्लीकेट करके लगा देने हैं कुछ इस तरह से। बाकी नीचे वाले सफेर के लिए आप कोई सा भी मटेरियल blender किट से सर्च करके अप्लाई कर सकते हो, जो सा आपको अच्छा लगे। इसके बाद आपने जाना है अगेन से मेगास्कैन की वेबसाइट पर और वहां से डाउनलोड कर लेने ये Nordic forest cluster rock, Nordic forest rock moss, Nordic forest cluster rock two, small beach rock वगैरह। इन सबको डाउनलोड कर लेने के बाद blender में इंपोर्ट कर लेना है और रिवर की साइडों पर लगा देना है अच्छे से। ये बहुत ही प्यारे लगेंगे।
डेप्थ क्रिएट करेंगे सीन में। इन सबको अच्छे तरीके से लगा लेने के बाद आपने जाना है स्केच फैब की वेबसाइट पर और वहाँ से डाउनलोड करना है kung fu panda पो के नेम से ये वाला 3D मॉडल। इसको डाउनलोड करने के बाद लेकर जाना है मिक्सामो की वेबसाइट पर, वहाँ अपलोड करके इसमें ऐड कर देनी है सर्च करके स्टैंडिंग आइडल 03 एनिमेशन। जैसे ही आप सर्च करोगे ये एनिमेशन आपको मिल जाएगी। सो सिंपल ऐड करके इसको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद जैसे ही इसको blender में इंपोर्ट करोगे तो नंबर वन तो इसके टेक्सचर साथ नहीं आएंगे, सो वो तो आप इजीली फोल्डर में से अप्लाई कर सकते हैं जहां पर डाउनलोड करके रखे हैं। बट यहाँ पर एक और प्रॉब्लम आ रही है, वो ये कि ना ही तो इसका साइज छोटा हो रहा है और ना ही रोटेट मैं अपनी मर्जी के हिसाब से कर पा रहा हूँ। मैं जैसे ही इसका साइज और रोटेशन सेट करके प्ले करता हूँ ये दोबारा पहले वाले साइज और रोटेशन पर आ जाता है। तो ये प्रॉब्लम सोल्व करने के लिए आपने इसकी ट्रांसफॉर्म प्रॉपर्टीज में जाना है और लोकेशन के ऊपर राइट क्लिक करके क्लियर की फ्रेम कर देने हैं। सेम रोटेशन में भी ऐसा करना है और स्केल में भी ऐसा करना है, तो आपकी ये प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी। अब आप अपनी मर्जी के हिसाब से इसका जैसा चाहो साइज और रोटेशन सेट कर सकते हो एंड ऑल्सो लोकेशन और texture simple drag and drop करके ले आने हैं शेडर एडिटर में और कनेक्ट करवा देने हैं प्रिंसिपल बीएसडीएफ के साथ। इसके बाद जहां आपको अच्छा लगे panda खड़ा करने के बाद वहां पर ऐड करना है एक और सर्कल मैश वाला, ध्यान रहे कहीं कर्व वाला सर्कल ऐड मत करते रहना। सर्कल ऐड करने के बाद इसको लेकर जाना है एडिट मोड में और वहां एफ प्रेस करके फिल कर लेना है सबसे पहले तो। Then I press करके इंसर्ट कर लेना है थोड़ा सा। इंसर्ट करने के बाद जो मिड में फेस बनेगा उसको सेलेक्ट करके डिलीट कर देना है। Then जाना है पार्टिकल टैब में और प्लस के आइकन पर क्लिक करके पार्टिकल्स अप्लाई कर लेने हैं। इस बार एमिटर से हेयर नहीं करना बल्कि एमिटर ही रहने देना है। ओके जी, बाकी यहाँ से सेटिंग कर लेना जैसी आपको चाहिए या फिर मेरी तरह, ये मैं आपको बाद में बताता हूँ। सबसे पहले करना यह है कि आपने नीचे जाना है फील्ड वेट्स में और यहाँ से ग्रेविटी खत्म कर देनी है लाइक this. जैसे ही आप ग्रेविटी खत्म करके प्ले करोगे तो आप देख सकते हो आपके एमिटर्स ऊपर की जानब जा रहे हैं। सो गुड। अब शिफ्ट प्लस ए प्रेस करके जाना है आपने फोर्स फील्ड में और यहाँ से ऐड करना है वोर्टेक्स। इसकी सेटिंग में स्ट्रेंथ कर लेनी है 1.5। इसके बाद आप जैसे ही blender किट पर लीव सर्च करोगे तो आपके पास ये वाले लीव्स आ जाएंगे। इनको डाउनलोड कर लेना है न्यू कलेक्शन में और फिर फिलहाल के लिए इनको पकड़ कर कैमरा से बाहर ले जाते हैं ताकि सीन में ये नजर ना आए। इसके बाद पार्टिकल टैब में जाना है, रेंडर सेटिंग में यहाँ पर रेंडर is हालो की जगह चूज करना है रेंडर is collection और नीचे से उन लीव्स की कलेक्शन चूज कर लेनी है। तो अब आप देख सकते हैं हालो की जगह लीव्स उड़ रहे हैं यहाँ पर। अब अगर बात की जाए सेटिंग की तो सबसे पहले वेलोसिटी सेटिंग में जी की वैल्यू मैंने रखी है 0.001। इसके अलावा number 200, seed 0, frame start 70 and 300, life time 150। इसके बाद अगेन से जाना है शिफ्ट प्लस ए प्रेस करके फोर्स फील्ड में और इस बार यहाँ से ऐड करना है टर्बुलेंस। शेप इसकी पॉइंट से कर देनी है लाइन, स्ट्रेंथ 0.8, इनफ्लो माइनस 0.4, नॉइज अमाउंट 2.5, सीड 120 और पावर 700। इसके अलावा आप लीव्स का साइज पार्टिकल टैब में जाकर सेट कर सकते हैं, छोटे होने चाहिए या बड़े। एंड लाइट के लिए मैंने यूज किया स्काई टेक्सचर, जो कि आपको वर्ल्ड प्रॉपर्टीज में मिल जाएगा। और बात करें वैल्यूज की तो सन साइज कर लेना है 0.8, sun intensity 1, sun elevation 6, sun rotation minus three seventy, बस इतना, बाकी सेम टू सेम रहने देना है। सन रोटेशन आप अपने हिसाब से करके देख लेना, जहाँ से ज्यादा अच्छी लगे आपको। इसके बाद एक और सेटिंग करनी है, रेंडर सेटिंग में जाना है, देन फिल्म के ऑप्शन में, और यहाँ नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा ट्रांसपेरेंट का, इसको टिक कर लेना है ताकि ये ट्रांसपेरेंट रेंडर हो। और फिर बाद में हम इसके पीछे कोई भी अच्छी सी फॉरेस्ट पिक डाउनलोड करके लगा सकें। तो सिंपली रेंडर करने के बाद आफ्टर इफेक्ट में इसको कंपोजिट कर लेना है एंड आपका बहुत ही प्यारा सीन बनकर रेडी हो चुका होगा। सो अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी और कुछ न्यू सीखने को मिला हो तो वीडियो को लाइक कर दो। ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव और इजी ट्यूटोरियल देखने के लिए चैनल को कर दो सब्सक्राइब। मैं आपके सारे प्यार भरे कमेंट्स रीड करता हूँ और उनका रिप्लाई भी करता हूँ, सो कमेंट्स करना बिल्कुल मत भूलना। आपको ट्यूटोरियल कैसा लगा एंड नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए। इसके अलावा आप मुझे Instagram पर भी फॉलो कर सकते हो न्यू अपडेट्स के लिए, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।